नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। खरमास खत्म होने वाला है और सियासी खेल का सिलसिला शुरू होने वाला है बिहार में। तो एक ऐसे ही सियासी खेल की बात हम करेंगे। जेडीयू ने भारतीय जनता पार्टी में एक तरह से सेंधमारी की है। बीजेपी के एक नेता या बीजेपी से निकाले गए एक नेता जेडीयू में शामिल होने जा रहे हैं, जो पहले भी जेडीयू में रहे हैं। दरअसल हम भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष रहे राजीव रंजन की बात कर रहे हैं। राजीव रंजन बीजेपी में प्रदेश उपाध्यक्ष थे और उन्होंने हाल में अपनी ही पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल रखा था। उनके सुर जेडीयू के साथ मिलते हुए नजर आ रहे थे, जेडीयू के सुर में सुर मिला रहे थे वो, और बीजेपी के नेताओं पर, बीजेपी की नीतियों पर लगातार सवाल उठा रहे थे, हमला कर रहे थे। राजीव रंजन नालंदा से आते हैं और पहले भी जेडीयू में रहे हैं और अब एक बार फिर उनकी जेडीयू में वापसी हो रही है, उनकी घर वापसी हो रही है। 15 जनवरी को जेडीयू में राजीव रंजन शामिल हो जाएंगे। जो जानकारी है वो यही है। भाजपा के पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष थे और जेडीयू में फिर 15 जनवरी को शामिल हो जाएंगे। 8 साल पहले ये जेडीयू से अलग होकर भाजपा में चले गए थे। भाजपा में उन्हें संगठन के अलावा मीडिया की भी जिम्मेवारी दी गई थी और इससे पहले उन्होंने भाजपा की प्राथमिक सदस्यता से त्यागपत्र दे दिया। उसी दिन भाजपा ने उन्हें 6 वर्षों के लिए पार्टी से निकाल भी दिया था। तो एक तरफ इन्होंने त्यागपत्र दिया, कई सवाल उठाए और दूसरी तरफ बीजेपी ने उन्हें 6 वर्षों के लिए पार्टी से निलंबित भी कर दिया। वे आ, खासियत यह थी राजीव रंजन की कि वे भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल के करीबी लोगों में गिने जाते थे, लेकिन सारण में जहरीली शराब पीने से मरे लोगों के स्वजनों को मुआवजा देने की भाजपा की मांग का उन्होंने विरोध किया। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी कह रही थी कि मुआवजा दिया जाना चा, दिया जाना चाहिए जहरीली शराब से जिन लोगों की मौत हुई है उनके परिजनों को, और बीजेपी में रहते हुए वे राजीव रंजन इसका विरोध कर रहे थे। बीजेपी को यह बड़ा नागवार गुजरा और जाहिर तौर पर भारतीय जनता पार्टी से उनकी विदाई हो गई। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नजदीकी माने जाते हैं राजीव रंजन और 2010 में जेडीयू के टिकट पर नालंदा के इस्लामपुर से जीतकर विधानसभा पहुंचे थे, लेकिन बाद में कई विषयों पर वैचारिक मतभेद होने पर जीतन राम मांझी व अन्य नेताओं के साथ 2015 में पार्टी से अलग हो गए थे। तो पहले भी नीतीश कुमार के साथ रहे हैं, नीतीश कुमार के करीबी नेताओं में से रहे हैं, बाद में अलग हो गए थे। फिर भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष बनाए गए राजीव रंजन। नीतीश कुमार के गृह जिले नालंदा से आते हैं और एक बार फिर वो नीतीश कुमार के साथ जा रहे हैं, जेडीयू के साथ जा रहे हैं। जेडीयू में उनकी घर वापसी हो रही है। बहुत बहुत धन्यवाद।